टी ट्वेंटी विश्वे कब 2021 शुरू हो गया है क्वालिफायर के बाद अब मुख्य मुकाबले शुरू हो रही है इस बीच दुनिया की सबसे बड़ी टक्कर यानि भारत पाकिस्तान के बीच मैच होने वाला है ये मैच 24 अक्टूबर को UAE के दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा इसके लिए भारत और पाकिस्तान की टीमें अपनी अपनी तैयारियों में जुटी है दोनों टीमों का इस विश्व कप में ये पहला मुकाबला होगा इसलिए और भी खास हो जाता है हाला कि भारती टीम के होसले बुलंद है क्योंकि उसने हल बार T20 में पाकिस्तान को हराया है पाकिस्तान की टीम भी अच्छी नजर आ रही है इस बीच मैच से पहले पाकिस्तान की टीम पर कुछ काम करने पर प्रतिबंद लगा दिया गया है तो आज के इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे लिकिन इससे पहले कि ये वीडियो आगे बढ़े अभी के अभी हमारे चैनल एनन स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन प्रेस करना मद भूलिए साथ ही आपको याद दिला दें कि हम आपके साथ लाइब भी जुड़ रहे हैं इसलिए जब भी इस चैनल पर हम लाइब आएए हमारे साथ सीधे जुड़ना मत भूलिएगा तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं ICC ने इस बात का पूरे इंतिजाम किया है कि T20 विश्व कप का धमाकेदार आगाज हो इसलिए भारत और पाकिस्तान को एक ही ग्रुप में रखा गया है साथ ही इन दोनों टीमों का पहला मैच भी आपस में ही रखा गया है चाहे T20 विश्व कप हो या फिर वन डे विश्व कप भारत हमेशा पाकिस्तान पर भारी रहा है इसलिए हर बार की तरह ही इस बार भी पाकिस्तान पर दवाब होगा इसी से बचने के रिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी PCB के मुखिया रमीज राजा ने टीम से मुलाकात की है और उन्हें कुछ खास बातों का ध्यान रखने के लिए कहा है सूत्रों के हवाले से खबर ये सामने आई है कि रमीज राजा ने कहा है कि भारत पाकिस्तान मैच से पहले पाकिस्तानी टीम सोशल मीडिया से दूरी बरा कर रखे ट्विटर, फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर तमाम मीम सामने आ रही है जिसमें पाकिस्तानी टीम की खिल्ली उड़ाई चा रही है इतना ही नहीं, बताया ये भी जा रहा है कि पाकिस्तानी टीम से ये भी कहा गया है कि टीम भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए मैचों की हाईलाइट्स भी ना देखे क्योंकि भारत ने हर बार पाकिस्तान को पीटा है ऐसे में मैच देखने से पाकिस्तानी टीम का मनोबल और भी नीचे हो जाएगा जो पहले से ही नीचे है टीम से कहा गया है कि जो पहले हुआ उसे भूल कर नए सीरे से मैच के बारे में सोचे हाला कि टीम के लिए ये सोचना इतना आसान नहीं होगा भारत और पाकिस्तान के बीच अब आपसी सीरीज नहीं होती है ICC के टूनामेंट में ही दोनों टीमें आमने सामने होती है इससे पहले विश्वकप 2019 में भारत और पाकिस्तान का मैच हुआ था हर बार की तरह उस मैच में भी भारत ने पाकिस्तान को पीटा था पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को T20 में भारत के खिलाफ एवल एक ही जीत मिली है, वो भी चैंपियन्स ट्रॉफी में तब पाकिस्तान टीम ने भारत को फाइनल में हराया था तब से पाकिस्तान टीम एक अदग जीत के लिए तरस रही है, लेकिन मिल नहीं पा रही विश्वकप में तो अभी भी पाकिस्तान को जीत की तलाश है, देखना होगा कि रमीज राज़ा की ओर से टीम को जो जीत का मंत्र मिला है, वो कितना कारगर साबित होता है क्योंकि इस बार की संभावना काफी कम है कि पाकिस्तानी टीम भारत को हरा पाई देखना होगा कि भारती टीम पाकिस्तान को कितने रनों या फिर विकेट से मात देती है आज के इस वीडियो में नहीं लेकिन जल्द ही नया वीडियो लेकर हम फिर आएंगे इसलिए अगर आपने हमारे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर लें बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जाते जाते आपको याद दिला दें कि इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें